अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अक्सा, आप देख रहे हैं kitchen with Aqsa YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए वनीला बेस स्पंज की रेसिपी लेके आई हूँ। आप इससे पाइनएप्पल cake, स्ट्रॉबेरी cake और बहुत से केक्स बना सकते हैं। जो लोग कहते हैं कि हमारा cake जो बिल्कुल अच्छा नहीं बनता वो बैठ जाता है, तो आपने इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आपका cake जो है सुपर सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनकर तैयार होगा। बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़े का बनता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे चार अंडों की सफ़ेदियाँ और इसे इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से अच्छे से बीट कर लेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप इसे हैंड बीटर की मदद से भी कर सकते हैं। हम इसे तकरीबन पाँच मिनट के लिए बीट करेंगे। ये देखिए, इसे बीट करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पिसी हुई चीनी। चीनी को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करके डालेंगे। अब हम इसे अच्छे से बीट कर लेंगे। ये देखिए, बीट हो चुका है। अब हम चीनी का दूसरा हिस्सा जो है वो भी डाल देंगे। अब हम इसमें बाकी की सारी चीनी डालकर इसे अच्छे से बीट कर लेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए, इसे बीट करते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे half tablespoon baking powder. इसमें बेकिंग सोडा नहीं जाएगा। One teaspoon vanilla essence, two tablespoon cooking oil. अब हम इसे भी अच्छे से बीट कर लेंगे। आप इसे जितना अच्छा बीट करेंगे आपका cake जो है उतना ही फ्लफ़ी और अच्छा बनेगा। ये देखिए, अच्छे से बीट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे चार अंडों की जर्दियाँ और अब हम इसे हैंड बीटर की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप मैदा। मैदा को मैंने अच्छे से छान लिया था। अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा करते हुए इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसे स्पैचुला की मदद से फोल्ड करेंगे। जिस तरह से मैं फोल्ड कर रही हूँ आपने भी उसी तरह से फोल्ड करना है। इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। आप इसे जितना अच्छा फोल्ड करेंगे आपका cake जो है उतना ही अच्छा बनेगा। ये देखें, ये अच्छे से फोल्ड हो चुका है और इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं है। अब हम इसमें बाकी का मैदा भी डालकर उसे भी अच्छे से फोल्ड कर लेंगे।
जो लोग कहते हैं कि हमारा cake जो है बैठ जाता है, वो सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि इसमें पानी या दूध शामिल करते हैं। जो बेसिक स्पंज होता है उसमें दूध या पानी नहीं जाता। कुछ केक्स ऐसे होते हैं जिसमें पानी या दूध जाता है, वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बहुत जल्द बनाना सिखाऊंगी। ये देखें, ये अच्छे से फोल्ड हो चुका है और एकदम स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। ये देखें, यहाँ पे मैंने एक कटोरा लिया है जिसमें हम cake को बेक करेंगे। आप भी कोई भी बर्तन ले सकते हैं और इसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। ये अच्छे से ग्रीस हो चुके हैं। अब हम इसमें बटर पेपर लगाएंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इसे मैदे से भी डस्ट कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशंस को ऑन करें। अब हम इसमें बैटर डाल देंगे। ये देखिए, बैटर जो है इस तरह का होना चाहिए। अब हम इस टूथपिक की मदद से इसे की एयर जो है वो रिमूव कर देंगे। अगर आपके पास टूथपिक नहीं है तो इसे काउंटर पर टैप करके इसकी एयर जो है रिमूव कर सकते हैं। अब हम इसे बेक करने के लिए रखेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है प्रेशर कुकर, इसमें हम जाली स्टैंड रखेंगे और इसे कवर करके तकरीबन पाँच मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। ये देखें, ये अच्छे से प्री हीट हो चुका है। अब हम इसमें cake का बैटर रख देंगे। अब हम इसे कवर करके तकरीबन 40 से 45 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे। आपने प्रेशर कुकर का ना तो वेट लगाना है और ना ही इसकी रबड़ लगानी है। 45 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। अब हम इसे टूथपिक की मदद से चेक करेंगे। ये देखें, टूथपिक जो है बिल्कुल साफ़ है, इसका मतलब cake अच्छे से बेक हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे और अब हम इसे चाकू की मदद से इसकी साइडें जो है अलहदा कर देंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। cake अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखें, बटर पेपर लगाने की वजह से ये इजीली बाहर आ गया है। अब हम इसका बटर पेपर जो है रिमूव कर देंगे।
ये देखिए cake का कलर जो है एकदम परफेक्ट आया, ये बिल्कुल भी नहीं जला। अब मैं आपको इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ। ये देखिए आपको कटिंग से अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये किस कदर सॉफ्ट बना है। ये देखें हमारा cake जो है कितना सॉफ्ट और फ्लफ़ी बना है। अगर आप मेरी बताई हुई टिप्स को फॉलो करेंगे इंशाल्लाह आपका cake जो है वो भी इसी तरह से बनकर तैयार होगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशंस को ऑन करें। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें। मुझे दीजिए इजाज़त, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।